नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu ATP में हार्दिक स्वागत करता हूँ। और जिन्हें इंग्लिश सीखने में प्रॉब्लम होती है, जिन्हें इंग्लिश सीखना नहीं आता है, जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि हेल्पिंग वर्ब का यूज़ हम कहाँ किसके साथ करते हैं, ख़ास तौर पे tense में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि किसके साथ क्या यूज़ करना है, तो आज पूरी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। आज आपको बताने वाला हूँ इंडेफिनेट में कौन-कौन से हेल्पिंग वर्ब लगते हैं और वर्ब के फॉर्म बताने वाला हूँ, कंटिन्यूअस, परफेक्ट, परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसके अलावा कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब लगता है हेल्पिंग वर्ब, ये भी बताऊंगा। इसके बाद कौन से tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, सुनने में एक जैसा लग रहा है लेकिन सब आपको क्लियर होने वाला है। आज आपकी पूरी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, इसलिए लास्ट तक बने रहेंगे। उसके बाद आपको कोई हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड है ना, tense से संबंधित वीडियो देखने की जरूरत नहीं है जिसमें हेल्पिंग वर्ब के बारे में बताया हो, क्योंकि आज पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट नहीं करते हैं। तो आज बताने वाले हेल्पिंग वर्ब कौन-कौन से tense में कौन-कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है। तो आप सभी को तो पता है tense अपने को है ना, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर tense होता है, लेकिन उसमें इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस tense होते हैं, ठीक है, सभी में। तो यहाँ पे ये नहीं बता रहा हूँ कि प्रेजेंट में कौन सा, पास्ट में कौन सा, फ्यूचर में कौन सा, ये अभी नहीं बता रहा हूँ। अभी केवल आपको ये समझ आ जाएगा कि इंडेफिनेट में कौन-कौन से हेल्पिंग वर्ब लगते हैं। पहले ये बता रहा हूँ कि जैसे ही आप हेल्पिंग वर्ब देखोगे तुरंत समझ जाओगे ये इंडेफिनेट का है। बाद में आप पता करोगे कि भाई ये पास्ट का है कि प्रेजेंट का है, फ्यूचर, वो बात की बात है। पहले आपको इंडेफिनेट का एकदम क्लियर हो जाएगा, फिर आपको ये पता चलेगा कि कंटिन्यूअस में कौन-कौन से आता है, एकदम क्लियर कि हाँ कंटिन्यूअस का है ये, आपको पता चल रहा है। उसके बाद आप पता करोगे कि हाँ पास्ट का है कि फ्यूचर का, वो भी क्लियर होएगा। वैसे ही परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस में, ठीक है। उसके बाद ये भी बताने वाला हूँ कौन से सब्जेक्ट के साथ लगने वाला है। चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहला इंडेफिनेट tense, यहाँ पे प्रेजेंट नहीं बोल रहा हूँ ना मैं, indefinite tense, total indefinite tense में कौन कौन से हेल्पिंग वर्ब लगते हैं। तो कौन कौन से लगते हैं? एक लगता है डू। अब आप बोलेंगे सर डू का तो यूज होता ही नहीं है, अफर्मेटिव में नहीं होता, लेकिन जब निगेटिव बनाते हैं तो डू नॉट, या फिर हम इंटरोगेटिव बनाते हैं, जब सवाल बनाते हैं तो डू पहले लगाते हैं, तो वहां पे डू का यूज होता है। कहां पे? इंडेफिनेट में। देखिए और कहीं पे यूज नहीं हो रहा है, केवल इंडेफिनेट में डू का होता है। डज का भी यूज होता है, सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, सब्जेक्ट के हिसाब से डू या डज लगता है। डिड भी इंडेफिनेट में यूज होता है, लेकिन पास्ट इंडेफिनेट में यूज होता है, लेकिन इंडेफिनेट तो है ना, पहले ये देख लेते हैं। और विल भी इंडेफिनेट tense में यूज होता है। तो बिल्कुल इतना याद कर लीजिए, डू, डज, डिड और विल ये इंडेफिनेट tense में यूज होता है, इतना आप याद कर लीजिए, फिर आपका कंफ्यूजन दूर कि इंडेफिनेट में कहीं एम तो नहीं आता, हैज तो नहीं आता, ये सब भूल जाइए। केवल आपको इतना चार याद रखना है कि इंडेफिनेट में ये चारों का यूज होता है। अब इंटरोगेटिव में तो निगेटिव में तो वो आपको समझ आ जाएगा। अब ये भी बताया था साथ ही साथ कि इंडेफिनेट में हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, वी वन का यूज होता है, बस एस ई एस वो सब tense में पढ़िए, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। ये एडव-, अ, मतलब इसको थोड़ा सा अलग से और बता दिया हूं ताकि ये भी आपका क्लियर हो जाए। इंडेफिनेट क्लियर हो गया।
कंटिन्यूअस में कौन कौन से हेल्पिंग वर्ब यूज होते हैं, ठीक है। इसमें present continuous, past continuous, future continuous तीनों जुड़े हुए हैं, यहाँ पर भी तीनों है, यहाँ पर भी तीनों है। तो देखिए इज, एम, आर, इसका तो यूज होता ही है कहाँ पे, प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense में। वॉज, वर, इसका होता है पास्ट कंटिन्यूअस tense में, लेकिन कंटिन्यूअस में ही यूज होता है। और विल बी ये होता है फ्यूचर कंटिन्यूअस tense में। बस कंटिन्यूअस में क्या क्या है आपका, इज, एम, आर प्रेजेंट में हो गया, वॉज या वर पास्ट का हो गया, विल बी फ्यूचर tense का हो गया। तो देखिए एक, ये दो और तीन, तीनों tense का यहाँ पे कंटिन्यूअस कंप्लीट। इतना याद कर लो, आपको पता चल जाएगा हाँ विल भी आया है, हाँ ये कंटिन्यूअस tense का सेंटेंस है फ्यूचर का। वॉज या वर आ गया है जहाँ पे आईएनजी फॉर्म है, हाँ ये कंटिन्यूअस tense है पास्ट का। इज एम आर के साथ आईएनजी फॉर्म आ गया, हाँ ये प्रेजेंट का कंटिन्यूअस tense है, ये भी क्लियर हो गया। और ये क्या होता है, वी वन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, जैसे प्ले है तो प्लेइंग, रन है तो रनिंग, है ना, फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाना है। क्लियर। कंटिन्यूअस tense में कौन कौन सा आएगा, पूरा कंप्लीट कंटिन्यूअस है ना, लेकिन उसको भी मैंने बता, बता दिया है। अब बढ़ते हैं परफेक्ट tense में। परफेक्ट का बहुत ईजी है, हैव हैज, ये दोनों जो है हैव हैज आपके प्रेजेंट परफेक्ट tense में लगते हैं। किसमें, पी लिख देता हूं, प्रेजेंट परफेक्ट tense में लगते हैं। और ये जो केवल हैड है, एकमात्र बचा हैड, ये आपका पास्ट में लगता है, पास्ट परफेक्ट tense में। और जहां पर भी आपको विल दिखता है, जहां पर भी आपको विल दिखे तो आप समझ जाओ ये फ्यूचर tense का है। लेकिन विल के साथ हैव है तो हैव आपको देखे परफेक्ट, तो विल हैव फ्यूचर, फ्यूचर tense का परफेक्ट, फ्यूचर में आपका परफेक्ट tense हो जाएगा। क्लियर हो गया। विल ये भी फ्यूचर tense का सेंटेंस है, ये भी विल फ्यूचर, जैसी विल दिखे आप समझ जाओ फ्यूचर tense का है, लेकिन केवल विल है तो indefinite tense, future indefinite tense हो गया। विल भी हो गया तो कंटिन्यूअस tense हो गया फ्यूचर में, विल हैव हो गया तो फ्यूचर में perfect continuous tense, sorry perfect tense हो गया। क्लियर। और विल हैव बीन, इसका भी बताने वाला हूं आपको, ये क्लियर हो गया आपको परफेक्ट tense में क्या क्या लगता है। हैव हैज प्रेजेंट tense में, हैड पास्ट में, और विल हैव आपका परफेक्ट tense में लगता है, है ना। अब उसके बाद देखते हैं आगे, यहाँ पे कंटिन्यूअस tense में आगे बढ़ते हैं कंटिन्यूअस tense में। अब आगे परफेक्ट कंटिन्यूअस tense, अब दोनों मिला हुआ है, परफेक्ट भी है कंटिन्यूअस भी है, यानी आपको इसका भी यूज मिलेगा और साथ में आपको बीन बीन जुड़ा हुआ मिलेगा। देखिए परफेक्ट tense में क्या आता है, हैव हैज था तो यहाँ पर भी हैव हैज है, और परफेक्ट में हैड था तो यहाँ पर भी हैड है परफेक्ट tense में। विल हैव था, यहाँ पर भी विल हैव है। केवल जहां पे परफेक्ट कंटिन्यूअस जुड़ जाता है सबके लास्ट में आपको बीन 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 ये मिलेगा, बस क्लियर हो जाए। परफेक्ट याद है तो आपको परफेक्ट कंटिन्यूअस भी याद हो गया, समझ लीजिए।
हैव है तो हैव बीन, हैज है तो हैज बीन, हैड है तो हैड बीन, विल हैव है तो विल हैव बीन, सबके साथ आपको बीन जोड़ देना है और आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस tense का हेल्पिंग वर्ब आपको याद हो जाएगा यदि आपको परफेक्ट याद है तो। बस इतना इजी है। और रूल, लेकिन परफेक्ट में हमने क्या लिखा, वी थ्री वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। जैसे गो है तो go, go went gone, third form gone का यूज करेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से ईट है तो ईट एट ईटन, तो ईटन का यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। लेकिन क्योंकि परफेक्ट और कंटिन्यूअस दोनों मिला हुआ है तो परफेक्ट का तो हमने ये सब ले लिया इसको। अब ये कंटिन्यूअस का क्या बच गया, ये नियम ले लेंगे हम, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आई एन जी, ये वाला नियम यहाँ आ गया, मतलब ये दोनों का मिक्सचर है, ये दोनों का मिक्सचर है, समझ लीजिए यहाँ पे। तो परफेक्ट कंटिन्यूअस तो है, ये वाला तो लगेगा, साथ में बीन भी लगेगा, लेकिन यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं लिखना है, हमें आई एन जी फॉर्म लिखना है। बस इतना सा क्लियर कर लीजिए। ये वाला क्लियर हो गया आपको एकदम अच्छे से। आप कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब लगेगा उसे आपको बताता हूँ, क्लियर हो जाएगा। ये आपको लास्ट में एक बार और स्पीड से रिवाइज करा दूंगा, एकदम क्लियर हो गया आपको। चलिए देखते हैं। अब ये तो पता चल गया भाई डू लगता है, डज लगता है, डिड लगता है, इज एम आर लगता है, हैव हैज, लेकिन अब ये आई के साथ लगेगा कि यू के साथ लगता है, दे के साथ क्या लगता है, नेम के साथ ये लगेगा कि ये लगेगा। देखिए कितना सारा यहाँ पे आपको बहुत लोग जो स्टार्टिंग कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, उन्हें तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगता है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि बिल्कुल ध्यान में नहीं आता कि भाई वॉज के साथ आप किसका यूज़ करें, आई के साथ क्या लगाएं, हैव लगता है कि हैज लगता है, पूरा कंफ्यूज हो जाते हैं। अब उसे बहुत ईजी करने वाले हैं, चलिए देखते हैं कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब। देखिए यहाँ पे कोई कचरा नहीं है, इतना साफ सुथरा इतने से में ही कंप्लीट हो गया, इतने से में ही कंप्लीट। ये चार्ट याद कर लिया मतलब आपका सब्जेक्ट में कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है आज आपका क्लियर हो गया। चलिए देखते हैं। एक यहाँ पे मैंने पैटर्न लिया है पूरा, मतलब पूरा सब्जेक्ट को कौन कौन सब्जेक्ट अलग अलग क्यों नहीं है, इसका भी कारण है। ही सी इट या फिर नेम, ही सी इट या फिर नेम, ये सब्जेक्ट यदि है किसी का नेम है या फिर ही के साथ शुरू हो रहा है, सी के साथ शुरू हो रहा है, इट के साथ शुरू हो रहा है, तो कौन कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है, तो इज का यूज होता है। जैसे he is, she is, it is, या किसी का राहुल इज, पूजा इज, तो सबके साथ इस, इन सभी के साथ इसका भी यूज होता है। अब वही पास्ट tense में हो गया तो वॉज का यूज होता है, तो ही के साथ भी वॉज लगता है, she was, it was या किसी का नेम वॉज। क्लियर हो गया। हैज भी मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि हैज भी सभी के साथ लगता है, लेकिन tense बदलते आता है, अभी आपको बताने वाला हूं। तो he has, she has, it has या किसी का name has, Rahul has, Pooja has. Clear. Does, does भी ही डज नॉट जैसे हम करेंगे, या फिर डज ही निगेटिव बनाएंगे या इंटरोगेटिव बनाएंगे तो ही के साथ भी डज लगता है, सी के साथ भी डज, इट के साथ भी डज लगाते हैं, नेम के साथ भी डज लगाते हैं। क्लियर हो गया। यहाँ पे डू वगैरह नहीं लगेगा ना, वर वर नहीं, जो लिखा हूं वो लगेगा। तो आपको पता है इज कब लगता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense में, ऊपर आपने देखा है, देखिए इज लगता है। क्लियर। वॉज कब लगता है आपको, ये सभी के साथ आपका, आपका लगता है कंटिन्यूअस tense में ही लगता है, लेकिन पास्ट कंटिन्यूअस tense में लगता है। हैज़ कब लगता है आपका? परफेक्ट tense में लगता है। और डज कब लगता है आपका? इंडेफिनिट tense में लगता है। तो देखिए ये सब तो पता चल गया, लेकिन आपको ये क्लियर हो गया कि किसके साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब, तो इन सभी के साथ ये सभी हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। बस tense के हिसाब से हम चेंज करेंगे। मान लो प्रेजेंट में है तो इज लगा देंगे, पास्ट कंटिन्यूअस tense है तो वॉज लगा देंगे, परफेक्ट tense है तो हैज लगा देंगे, थर्ड फॉर्म लगा देंगे, निगेटिव है तो डज नॉट कर देंगे, क्वेश्चन बनाया तो does he, does she, does it या फिर डज राहुल, ऐसे हो जाता है। क्लियर? सेकंड नंबर, अब इससे बच कौन कौन सा गया, कौन कौन सा बच गया है? आई यू वी दे। लेकिन यहाँ पे मैंने आई को भी साथ पे लिख लिया था, लेकिन आई का अलग से आपको लिखना है, आई के साथ एम। ये आप या, ये तो आपको इजी आ रहा है, आई के साथ एम आता है। अब यहाँ पे जैसे ही के साथ इज भी आया, वो ऐसे नहीं कि आई के साथ एम आया तो आई के साथ आर भी आएगा, आई के साथ है भी आएगा, यू के साथ एम है, नहीं। ये मैंने लिख दिया था धोखे से, मुझे क्या करना था, इसे अलग से मुझे ऐसे बना देना था, इसको छोड़ देना था मुझे और ऐसे करना था आई के साथ एम। ये केवल एक अलग रूल बन गया, आई के साथ एम लगता है और किसी के साथ एम नहीं लगेगा। तो चाहे तो मैं इस पैटर्न से इसको हटा देता हूं, आई के साथ एम लगता है। क्लियर है? अब एकदम स्पष्ट हो गया। अब देखते हैं, अब बचा इसमें से यू बच गया, वी बच गया और दे बच गया। यू यानी तुम, वी यानी हम, दे यानी वे, ऐसे। यू के साथ भी आर लगता है, वी आर, दे आर, सभी के साथ आर लगता है प्रेजेंट tense में, ठीक है। परफेक्ट tense में हैव लगता है, हैज नहीं लगेगा, हैज के साथ, इनके साथ हैज लगता है परफेक्ट tense में। अब परफेक्ट tense में हैव भी लगता है, लेकिन वो किसके साथ लगेगा? You have, we have, they have, इनके साथ हैव लगता है और इनके साथ तो हैज लगता है। क्लियर कर दिया मैंने। अब वर, जैसे कि यहाँ पे वॉज लगा था ना, इन सभी के साथ वॉज लगता था पास्ट कंटिन्यूअस tense में, तो पास्ट कंटिन्यूअस tense में वर का भी यूज होता है, लेकिन सब्जेक्ट के हिसाब से। तो सब्जेक्ट कौन सा है? You were, we were, they were. यदि पास्ट कंटिन्यूअस tense में सब्जेक्ट यू हो तो हम वर लगाएंगे, यदि पास्ट कंटिन्यूअस tense में इट है तो हम वॉज लगाएंगे, सी है तो वॉज लगाएंगे। ये क्लियर हो गया आपको। इसके साथ ये हेल्पिंग वर्ब, इनके साथ ये हेल्पिंग वर्ब, आई के साथ एम लगता है, एक ही हेल्पिंग वर्ब। क्लियर। अब ऐसे कौन से हेल्पिंग वर्ब है जो इन सभी के साथ लगता है, जो आई के साथ भी लगता है, ही के साथ भी, सी के साथ भी, इट के साथ भी, नेम के साथ भी, यू के साथ भी, वी के साथ भी, दे के साथ भी, ऑल सब्जेक्ट के साथ। ये सभी ऑल सब्जेक्ट के साथ कौन कौन से हेल्पिंग वर्ब लगता है? डिड लगता है। डिड का यूज हम कब करते हैं? डिड का यूज हम करते हैं जब निगेटिव सेंटेंस बनाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में या फिर इंटरोगेटिव बनाते हैं, ठीक है। डिड नॉट, तो he did not, she did not, it did not, या किसी का नेम डिड नॉट, सबके साथ डिड लगा सकते हैं। You did not, we did not, they did not. तो डिड के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कंफ्यूजन, डिड सभी के साथ लगेगा।
हैड, जैसे कि हैव या हैज प्रेजेंट tense में लगता है, पास्ट में हैड लगता है। अब हैड में आप सोचोगे सर हैज तो इसके साथ लगा, हैव तो इसके साथ लगा, अब हैड किसके साथ लगेगा सर, ही के साथ लगेगा कि वी के साथ? कोई कंफ्यूजन नहीं है। यहाँ पे लिख दिया मैंने, सभी के साथ हैड लगेगा परफेक्ट tense में। देखिए he had, she had, it had, Rahul Mona had, ठीक है, you had, we had, they had, सबके साथ हैड लगेगा, कोई कंफ्यूज। वैसे ही विल, विल, अब विल में विल ले लो, विल भी ले लो, विल हैव बीन ले लो, सब ले लो, विल के साथ जो भी जुड़ा हुआ ले लो, सब किसके साथ लगे, ऑल सब्जेक्ट के साथ, यानी he will, she will, it will या फिर किसी का नेम विल। तो देखिए अब आप बोलोगे सर आपने हैज बीन हैड बीन का क्यों नहीं बताया, इसलिए नहीं बताया, अगर हैज लगा है तो हैज बीन वाला रूल जहां जहां पे लगेगा वहां पे लगेगा, हैड लगा है तो हैड बीन या फिर, अ, विल हैड बीन लगा है वो सबके साथ लगेगा, तो इसलिए मैंने उसे अलग से नहीं बताया, आप समझ जाओगे। हैज है तो हैज बीन भी इनके साथ ही लगेगा, he has been, she has been, it has been, name है, इसलिए मैंने उसे नहीं लिखा है। यू है, you have been, we have been, they have been, ऐसे क्लियर है, उसके साथ ये सब लगता है। लेकिन, आ, उसके बाद आप देखेंगे, आ, विल, तो विल, विल हैव बीन ही लगता है, विल हैज बीन तो होता नहीं, तो विल हैव बीन वो सभी के साथ लगता है, तो विल तो सबके साथ लगता है। तो देखिए एकदम क्लियर हो गया आपको, एक एक चीज समझ आ गया किसके साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब। आप बता रहा हूँ कौन से tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब। अभी आपको लगे सर हौच पोच हो रहा है बहुत ज़्यादा, नहीं, आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, पहले इसको देखेंगे समझ लेंगे, इसको देखेंगे समझ लेंगे, नीचे का देखेंगे, इतना तो समझ आ गया ना आपको कि कौन कौन से tense में कौन कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है। ऊपर indefinite, continuous, perfect, perfect continuous और इनके साथ ही। अब देखते हैं कौन से tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब बोलेंगे। तो ऊपर बताए थे सर, तो भाई ऊपर तो मैंने पर्टिकुलर डिवाइड कर दिया था अलग अलग, इंडेफिनेट के साथ, कंटिन्यूअस के साथ, परफेक्ट के साथ, परफेक्ट कंटिन्यूअस के साथ, ताकि आपको इंडेफिनेट का एकदम से याद हो जाए, कंटिन्यूअस का एकदम से याद हो जाए, परफेक्ट का पूरा पता चल रहा है, परफेक्ट कंटिन्यूअस का एकदम से याद हो जाए, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं, जब ये आपको क्लियर हो जाएगा, है ना, अभी हड़बड़ी नहीं कीजिए, पहले क्लियर कर लीजिए फिर ये क्लियर कीजिए, लेकिन मैं तो रुक नहीं सकता ना, वीडियो तो मुझे अभी बनाना है। ये सब हो जाए उसके बाद आप जब इसमें आओगे ना तो आपको एकदम से ईजी लगेगा कि कौन से tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब। अब ये प्रेजेंट में आपका present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present continuous tense सब आ गया है। पास्ट में वैसे ही past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Future में भी वो चारों, सब चारों, तो उसमें कौन कौन से आते हैं देखिए, अब और इजी होने वाला है। प्रेजेंट में कौन कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है, डू भी आता है, does, is, am, are, will, have या फिर हैज, ये सब मिले तुरंत आप समझ जाओ भाई ये प्रेजेंट tense का सेंटेंस है। किसका है, प्रेजेंट tense का। लेकिन आप जैसे ही देखोगे डू, डज, है ना, डू या फिर डज देखोगे प्रेजेंट tense में, आप समझ जाओगे अच्छा डू डज तो भाई यहाँ पे यूज हुआ था इंडेफिनिट tense में, तो ये प्रेजेंट tense का सेंटेंस है। इज, एम, आर, हाँ ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है। विल, हाँ प्रेजेंट, ये मतलब इस, इसका सेंटेंस है, आ, किसका, Will have, है ना, विल हैव का यूज यानी कि आपका ये, अ, प्रे-, प्रेजेंट परफेक्ट tense का यूज, सॉरी यहाँ पे विल हैव नहीं आएगा, विल हैव नहीं आएगा यहाँ पे, इसे मैं काट देता हूँ, इसे धोखे से मैंने लिखा था विल। विल तो भाई जैसे ही विल आपको पता चले तो विल सीधा फ्यूचर tense में, देखिए अलग से ग्रीन में लिख दिया विल फ्यूचर tense का, एकदम उसमें आप भूल जाइए, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। तो प्रेजेंट में ये सब आता है आपका do, does, is, am, are, have, has, और इसके साथ जो हैव बीन, हैज बीन ये जो आता है ना, वो सब इसी में ही आएगा प्रेजेंट tense में। पास्ट में क्या क्या आता है, डिड आता है, जब हम निगेटिव घर बनाते हैं तो निगेटिव के अलग छोड़ दीजिए, डिड आता है, वॉज आता है, वर आता है और हैड आता है, ये सब पास्ट tense में आता है। अभी आपको पता है डिड इनडेफिनेट tense में आता है, वॉज और वर आपका कंटिन्यूअस tense में आता है और हैड आपका परफेक्ट में आता है, और इसी के साथ हैड बीन जोड़ दीजिए तो परफेक्ट कंटिन्यूअस tense, तो भाई उसको अलग से नहीं लिखा हुआ, हैड बीन को चाहे तो आप लिख भी सकते हैं कि यहाँ पे हैड बीन भी उसके साथ में आता है करके, कोई प्रॉब्लम नहीं, लिख सकते हैं। फ्यूचर में विल बस लिख दिया हूँ, इससे आपको सब समझ आएगा। विल है तो भी फ्यूचर में आएगा, ठीक है, यदि विल हैव है तो भी फ्यूचर में आएगा, और यदि विल हैव बीन है तो भी फ्यूचर tense में आएगा। सॉरी नहीं दिख रहा था यहाँ तक, इतना सा। अब आपको हर चीज क्लियर हो गया है कि टोटल प्रेजेंट में कौन कौन सा आता है tense, हेल्पिंग वर्ब, पास्ट में कौन कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है, फ्यूचर में कौन कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है। आप हेल्पिंग वर्ब देख के ही बता दोगे प्रेजेंट का है कि पास्ट का है, फ्यूचर का है, ये याद हो जाएगा। फिर आप जैसे ही हेल्पिंग वर्ब उसके अंदर का देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि अच्छा ये तो क्लियर है कि ये do, does, is, am, are, have, has, ये तो प्रेजेंट है, जैसे ही समझ गया तो प्रेजेंट tense का हेल्पिंग वर्ब है। लेकिन अब आपको कंफ्यूज, अरे प्रेजेंट में इंडेफिनेट है कि कंटिन्यूअस है कि परफेक्ट tense है, तो उसके लिए ये वाला मैंने बना दिया था। अच्छा प्रेजेंट में यदि डू है तो इंडेफिनेट है, डज है तो इंडेफिनेट है प्रेजेंट में, ठीक है। प्रेजेंट में यदि इज, एम, आर है तो हाँ ये कंटिन्यूअस tense है, यदि हैव हैज है तो ये प्रेजेंट का परफेक्ट tense है, हैव बीन हैज बीन है तो प्रेजेंट का परफेक्ट tense है। वैसे ही पास्ट में बताए थे डिड, वॉज या वर आ गया, हैड हैज बीन आ गया, लेकिन हमको पता करना है वॉज ये भी पास्ट है, हैड भी पास्ट है, तो वॉज कौन सा वाला है, तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा जहाँ जैसे कि, कि हाँ वॉज या वर है तो कंटिन्यूअस tense है, हैड है तो परफेक्ट tense है, हैड बीन है तो परफेक्ट tense. सेम ऐसे ही फ्यूचर में, फ्यूचर का तो और भी इजी, केवल विल है तो इंडेफिनिट tense, विल बी है तो कंटिन्यूअस tense, विल हैव क्योंकि हैव तो आपको पता है परफेक्ट में लगता है तो perfect tense, will have been यहाँ पे लग गया बीन बीन, तो तुरंत समझ लो दोनों मिक्सचर आ जाएगा भाई, क्योंकि इतना सारा मिक्सचर है विल हैव बीन, तो आप समझ जाओगे परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. क्लियर हो गया, हर एक चीज क्लियर हो गया। एकदम शॉर्ट में आपको रिवाइज करा रहा हूँ, एकदम शॉर्ट में, ठीक है, बहुत स्पीड से नहीं, शॉर्ट में रिवाइज करा रहा हूँ एकदम से। सबसे पहले हमें ये देखना है उल्टा मैं लाया हूं जानबूझ के। सबसे पहले हमें ये पता चल जाएगा प्रेजेंट में क्या क्या लगता है। Do, does, is, am, are, have या हैज का यूज होता है प्रेजेंट tense में। पास्ट में होता है did, was, वर और हैड का, और हैड बीन, हैड से जुड़ा हुआ है। फ्यूचर में केवल विल, यानी कि विल के साथ वाला will be, sorry will be, will have, will have been, और एक will be भी लिख देता हूं साथ में, उसे भी क्यों छोड़ दें हम, ये भी will be का भी यूज होता है। इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आते हैं कि इंडेफिनिट tense में क्या क्या होता है। तो भाई हमें तो पता है प्रेजेंट में क्या क्या होता था, तो प्रेजेंट में आया था do, does, लेकिन यहाँ पे इंडेफिनिट में केवल प्रेजेंट नहीं है, इसमें सभी को जोड़ के बता दिया हूं कि प्रेजेंट में do does आता है, पास्ट इंडेफिनिट tense में आएगा आपका did, फ्यूचर में विल, ये क्लियर हो गया आपका। कंटिन्यूअस में is M R आता है प्रेजेंट tense में, और वाज वर आपका आता है पास्ट tense में, और विल भी आता है फ्यूचर कंटिन्यूअस। सेम ऐसे ही have has का परफेक्ट, हैड का पास्ट tense, will have का आपका परफेक्ट, और बिल्कुल ऐसे इसी प्रकार से आपको इसको क्लियरली अच्छे समझा दिया था। और ये तो आप बिल्कुल घर में चिपका लो, इस, इसको पन्ने को फाड़ लेना, मतलब फाड़ लेना मतलब प्रिंट आउट आपको दे दूंगा मैं, कलर में ही दे दूंगा, आप प्रिंट आउट निकालेंगे, चाहे तो कलर में निकलवा सकते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट, घर में चिपका लीजिए, इसका प्रैक्टिस कीजिए, आपको फिर कभी भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा कि कौन से tense में कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है, कौन सा सब्जेक्ट के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है, आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बड़ी मेहनत से मैंने इसे अपने ही मन से बनाया है, जैसे तैसे तोड़ मरोड़ के। यदि आपको थोड़ी भी समझ आई हो, नहीं समझ आया, कंफ्यूजन हुआ तो भी नीचे कमेंट करेंगे क्या कंफ्यूजन है, वो भी दूर कर दूंगा। वैसे तो आपको हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, आप एक एक करके एक दिन इसे पूरा समझ लीजिए और इसे तो आराम से याद हो जाएगा आपको, और ये तो फिर उसके बाद वो समझ गया तो ये तो ईजी ही समझ आपको आ जाएगा। ये थी आज की क्लास, थोड़ी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। इसका पीडीएफ आपको, मतलब इसका स्क्रीनशॉट, इसका फोटो मैं इमेज आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम में। टेलीग्राम में सर्च मार लेंगे vishnu ATP, मेरा ही पेज निकलता है, वहाँ पे फॉलो कर लीजिए, आपको प्रोवाइड कर दूंगा, इसे मैं आज ही प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।